गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप? आप लोग जैसा कि एग्ज़ाम की तैयारी में लग ही चुके होंगे कि जो एग्ज़ाम्स हमारे होने वाले हैं नवोदय विद्यालय समिति के लेके, इसकी प्रिपरेशन के लिए बहुत ही कम समय है। और आज यह वीडियो हमारी जो है सिलेबस टीजीटी इंग्लिश पे बना हुआ है। इंग्लिश सिलेबस को हम डिस्कस करेंगे क्योंकि हमारे बहुत से सब्सक्राइबरों ने इस सिलेबस की डिमांड की थी कि सर इंग्लिश टीजीटी का डिटेल सिलेबस बताइए। मैंने कॉमन सिलेबस की एक वीडियो डाली हुई है टीजीटी पीजीटी में कि उसके कितने क्वेश्चन पैटर्न डिफरेंट पार्ट्स रहेंगे। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं आई बटन में लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां से जाके उसे देख सकते हैं। और इस वीडियो को बनाने के पर्पज़ यही है कि हमारे बहुत सब्सक्राइबरों ने इसकी डिमांड की थी। आप लोग अगर हमारे चैनल पे नए हैं, अगर टीचर्स भविष्य में जुड़ना चाहते हैं टीचर बन के, तो इस हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें, जिससे कि समय समय पर आने वाली विभिन्न भर्तियों और उसकी न्यूज़ को लेके हम इसका नोटिफिकेशन और न्यूज़ आपके माध्यम से आपको दे सकें। ठीक, आइए चलते हैं। पहले हम टीजीटी के पैटर्न पर बात करेंगे। टीजीटी का जो पेपर होगा वह किस तरह के पैटर्न पर होगा, तो एक कॉमन सिलेबस के वीडियो में बता दिया गया है, लेकिन इसमें भी मैं आपको बता दूंगा। इसमें पार्ट वाइज डिवाइड पांच पार्ट में आएंगे और पांच पार्ट में टोटल 180 क्वेश्चन का सेट इसमें है। 180 क्वेश्चन में आपको पार्ट वन में रीजनिंग देखने को मिलेगी, जनरल अवेयरनेस मिलेगा, टीचिंग एप्टीट्यूड मिलेगा, सब्जेक्ट नॉलेज आपको जो है यानी सौ क्वेश्चन रहेंगे सौ नंबर के, यानी इसी का सिलेबस मैं आपको बताऊंगा इंग्लिश का। इंग्लिश, ठीक, इंग्लिश सिलेबस पे हम आज इसकी डिस्कस करेंगे। ये तो हमारा कॉमन सिलेबस है कि सौ क्वेश्चन में क्या-क्या हमें पढ़ना है, और ये टोटल जो पैटर्न है टोटल 180 क्वेश्चन होते हैं 180 मार्क्स के, और 180 मिनट आपको समय दिया जाएगा। ठीक, तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। आइए देखते हैं इंग्लिश सिलेबस में अगर हम देखें कि हमें पढ़ना क्या है, तो पूरा इंग्लिश का सिलेबस जो है चार पार्टों में डिवाइड है, चार पार्ट में डिवाइड है। इन चार पार्टों में अगर हम देखें तो पार्ट ए में आपको देखेंगे कि syllabus of written examination of TGT English. अगर पहले पार्ट की बात करें तो इसमें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आता है आपको, ठीक। दूसरे पार्ट में आपको राइटिंग एबिलिटी आता है, ठीक, और तीसरे पार्ट में आपको ग्रामर देखने को मिलेगा, ठीक, और चौथा जो पार्ट होगा आपका लिटरेचर का होगा, ठीक। यह चारों पार्ट को हम डिटेल से देखेंगे कि इसमें कैसे पार्ट वाइज इसके दिए गए हैं, ठीक। अगर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पे हम देखें सेक्शन ए में, तो सेक्शन ए में रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन रहता है, जिसमें आपको तीन से चार अनसीन पैसेज, अनसीन अनसीन टेक्स्ट देखने को मिलेंगे और तीन से चार अनसीन टेक्स्ट आपको इसमें रहेंगे, जिसमें पढ़ के आपको पैसेजों के जवाब देने रहेंगे। ठीक, इसमें थ्री और फोर देख लीजिए, लिखा है थ्री और four unseen text to varying length, ठीक, with variety of objective type multiple choosing question. इसी को पैसेज के आधार पर आपको पढ़ने के देने रहेंगे। ठीक, यानी पार्ट ए में केवल यही है। अब सेक्शन बी में चलें, अगर रीटिंग राइटिंग एबिलिटी की बात करें तो राइटिंग एबिलिटी मैंने पीजीटी में भी बताया और टीजीटी में से। देखिए इंग्लिश टीजीटी और पीजीटी का सिलेबस बिल्कुल सेम है, बस थोड़ा सा इसका स्टैंडर्ड थोड़ा सा क्वेश्चन पूछने का थोड़ा लो रहेगा और पीजीटी में थोड़ा सा हाई स्टैंडर्ड क्वेश्चन बन सकते हैं, और सिलेबस तो बिल्कुल सेम है। अब देखिए राइटिंग एबिलिटी में आपको नोटिस नोटिस पोस्ट कार्ड और मैसेज लिखने के लिए आएगा, राइटिंग रिपोर्ट आएगी, आर्टिकल आएगा और लेटर राइटिंग। लेटर राइटिंग आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा, लेटर राइटिंग से क्वेश्चन यहाँ पे बनेंगे। Virtual interpret letter type include letter to the auditor, letter to complain, letter to request and descriptive personal letter. इस सब चीज़ों को आप लोग देख लीजिएगा। और राइटिंग में आपको इस डिबेट, स्पीचेस एंड ऐसे लिखने की इस सब तरीके को आप लोग राइटिंग एबिलिटी में आपकी चेक की जाएगी। राइटिंग एबिलिटी में इससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बने रहेंगे। ठीक, अगर इसी क्रम में आगे बढ़ें तो ग्रामर के क्वेश्चन आपको सेक्शन सी में मिल सकते हैं, मिल सकते हैं, जिसमें आपको ग्रामर में आपको पूरी ग्रामर की नॉलेज आपकी टेस्ट की जाएगी। Following grammatical structure will be tested. ठीक, सिंटैक्स, लैंग्वेज, ग्रामेटिकल आइटम से रिलेटेड यहाँ क्वेश्चन बनेंगे, जिसमें पहले आपको tense, modals, voice, subject verb concord, एक सब्जेक्ट वर्ब कॉन्कॉर्ड इसे सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट भी कहा जाता है, subject plus verb plus agreement. ठीक, तो ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट हो गया, कनेक्टर्स हो गए, क्लॉज हो गए, part of speech, punctuation and sequencing to from a coherent sentence paragraph. अब मतलब इसे हम पी क्यू आर एस कह सकते हैं कि सजाने को आपको दे सकता है। यानी ग्रामर की आपकी डीप नॉलेज होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यह ग्रामर के ऑलमोस्ट सभी पार्टों को इसमें, ग्रामर के ऑलमोस्ट सभी पार्टों को इसमें इंक्लूड किया गया है, जहाँ से क्वेश्चन बनेंगे आपके। ठीक, यानी ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन इस सेक्शन से रहेंगे, क्योंकि ट्वेंटी फाइव मैं इस बेस पे कह सकता हूँ कि लिटरेचर टीजीटी इंग्लिश के लिए जो है चार पार्ट हैं, चार पार्ट हंड्रेड मार्क्स के हैं, तो पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन या लिटरेचर में कम या ऊपर पैसे पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन हर पार्ट से रहने की उम्मीद है। इसको आप लोग देख लीजिएगा। अब आइए लिटरेचर वाले पार्ट पे अगर हम देखें तो लिटरेचर वाले पार्ट ग्रुप डी में आखिरी में, तो इसमें आपको Different genre and period of English literature की नॉलेज पूछी जाएगी। The test of candidate familiarity with the work of writer different genre period of English literature, यानी हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर पे आपको पढ़ना पड़ेगा और उसको पकड़ बनानी पड़ेगी। हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर के लिए मैं आपको बुक कंसीडर कर दूंगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं SUBSCRIBE कर लीजिए। बीच बीच में हम उसके ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स वगैरह और भी डालेंगे और जो भी बुक आपको प्रिपरेशन करनी है हम उसे बताएंगे। और आपकी क्वेरी हो तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में बोल सकते हैं, जिसको लेके हम वीडियो लाने की पूरी कोशिश करेंगे। और आपकी कोई डिमांड हो तो वो भी बता सकते हैं। ठीक, अब आगे चलें तो candidate should have the thorough knowledge of Shakespeare work, यानी आपको शेक्सपियर के सारे वर्क जो 36 प्ले हैं उसमें से कुछ important romantic play, tragedies, comedy, romance पढ़ने पड़ेंगे। ठीक, शेक्सपियर के केवल सिक्सटीन सेंचुरी में शेक्सपियर ही आपको केवल पढ़ना है। ठीक, और उसके बाद आगे रोमांटिक पीरियड में P B Shelley, William Wordsworth, John Keats, Coleridge और लॉर्ड बायरन, इन चीज़ों को रोमांटिक पीरियड में आपको इन राइटरों का अध्ययन करना है। ठीक, रोमांटिक पीरियड में। अब इसी क्रम में आगे चलें तो नाइनटीन और ट्वेंटी सेंचुरी में अमेरिकन और इंग्लिश लिटरेचर आपको पढ़ना पड़ेगा। अमेरिकन और इंग्लिश लिटरेचर जिसमें Robert Frost, Hemingway, Ted Hughes, और इन टेड ह्यू पर मैंने वीडियो बना के नीचे अपने लिटरेचर वाले प्लेलिस्ट में डाली हुई, आप लोग वहाँ देख सकते हैं। Walt Whitman, Nathaniel Hawthorne, Emily Dickinson और George Bernard Shaw, G B Shaw, इनके भी नाइनटीन ट्वेंटी सेंचुरी में अमेरिकन और इंग्लिश लिटरेचर में इन सब राइटरों के वर्क और इनसे की बायोग्राफिकल स्ट्रक्चर को आपको ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन पूछेंगे। अब इंडियन राइटर है, मॉडर्न इंडियन राइटिंग स्किल में आपको अनीता देसाई, इसमें मॉडर्न इंडियन राइटिंग में आपको Anita Desai, Vikram Seth, Nazim Skill, K N Daruwalla, Ruskin Bond, R K Narayan, Mulk Raj Anand और खुशवंत सिंह, ये राइटर जो हैं आपको पढ़ने। अगर इन राइटरों पर आपके पास सब्जेक्ट मैटर नहीं तो हमारे कमेंट बॉक्स में कहिए, मैं इस पर एक एक वीडियो सब पे एक छोटे से इसके बायोग्राफी से इनको वर्ड्स के लेके बना दूंगा। Anita Desai, Vikram Seth, Nazim Skill, K N Daruwalla, Ruskin Bond, R K Narayan, और एक ऑलमोस्ट सिलेबस आपके पीजीटी में भी देखने को मिल जाता है, यानी टीजीटी पीजीटी में ज़्यादा अंतर नहीं है। अच्छा, मॉडर्न राइटिंग में आपको modern writing of English from different part of part of world, जिसमें आपको अफ्रीकन लिटरेचर पढ़ना पड़ेगा, अफ्रीकन, ऑस्ट्रेलियन, ठीक, ये जो अफ्रीकन, अफ्रीकन, एशियन, ये ऑस्ट्रेलियन लिटरेचर का अध्ययन करना पड़ेगा। ठीक, ये ओवरऑल हमारा ये सिलेबस रहा इंग्लिश टीजीटी का, जिसकी काफ़ी डिमांड आई थी हमारे कमेंट बॉक्स में सर इंग्लिश टीजीटी का भी सिलेबस बताइए। ये वीडियो आपको कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियो कैसी रही? अगर आप किसी और सब्जेक्ट का सिलेबस चाहते हैं तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में बताइए, हम उस पर सिलेबस लाएंगे। और इस पीडीएफ फाइल की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां से इसे डाउनलोड करते हैं। ओके, एक बात और मैं कहना चाहता हूं, क्योंकि ये टीजीटी इंग्लिश का सिलेबस मैंने वीडियो बना दिया, आप लोग मैं पूरी प्रयास करना, प्रयास के साथ जुटा हूं कि आप लोग को यहाँ पे सारे मटेरियल प्रोवाइड कराया जाए और आप लोग कहीं ना कहीं सेलेक्ट हों एग्जामों में। देखिए, ये टीचर डेडिकेटेड चैनल है, आप लोग को बता दूं कि आप लोग अभी से तैयारी में लग जाइए, क्योंकि इसके एग्ज़ाम में डिले नहीं होना है, क्योंकि एग्ज़ाम डेट आपकी आ गई है। एग्ज़ाम डेट सितंबर के फर्स्ट वीक में है, फर्स्ट वीक में आपको एग्ज़ाम होना ही होना है। तो जुलाई में फॉर्म ही भरेंगे, जुलाई और अगस्त तक तो फॉर्म है, सितंबर यानी आपको साठ दिन का समय बचा हुआ है। तो आप लोग अभी से तैयारी में लग जाइए। अगर हमारी किसी हेल्प की आपको ज़रूरत हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बात पूछ सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। और यही वीडियो है जो आप लोग की डिमांड कर रहे थे टीजीटी इंग्लिश सिलेबस का, मैंने पूरी अपने नॉलेज के अकॉर्डिंग आपको बता दी। आप लोग बीच बीच में इसे पूछ करके रोक के इसे लिख भी सकते हैं कॉपी में, और लिख के अपनी तैयारी अभी से शुरू कर दीजिए। और मेरी वीडियो इसी तरह आपको डिफरेंट टॉपिकों पे शेक्सपियर वर्क, रोमांटिक पीरियड और central American century of American English literature मिलते रहेगी। यही हमारी वीडियो है। आइए ठीक है, अपने नेक्स्ट वीडियो पे आगे बात करेंगे। इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते, वहीं ख़त्म करते हैं। वंस अगेन थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।